गुप्त संबंध या अवैध संबंध कैसे लोग रखते हैं और उनके हथेली पे क्या-क्या साइन आते हैं, क्या-क्या साइन हमें मिलते हैं, जिससे हम देखकर पता लगा सकें कि ऐसे जातक और जातिकाएं गुप्त संबंध या अवैध संबंध में लिप्त हैं। श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। देखिए मित्रों, सबसे पहले हमें शुक्र का पर्वत देखना होता है, क्योंकि प्रेम संबंध, कला, सौंदर्य, ये सब हमको शुक्र, जो शुक्राचार्य हैं, जो हमारे अंगूठे के नीचे वाले पर्वत पर बैठते हैं, इससे इनकी अगर कुछ ऐसे साइंस इस पे डेवलप हो जाए, आज हम उसी साइंस की चर्चा करेंगे, और अगर वो ऐसे शुक्र पर्वत पे बन जाएं तो मित्रों ज़रूर गुप्त संबंध या अवैध संबंध स्थापित होते हैं जातक और जातिकाओं के मध्य। देखिए, ये शुक्र का पर्वत है और अगर यहाँ पे तिल आ जाए तो मित्रों ये भी एक साइन होता है। और अगर यहाँ पे ऐसी खड़ी लाइनों की और आड़ी लाइनों की ऐसी जाली बन जाए तो मित्रों ये साइन दी, ये दोनों साइन नेगेटिव होते हैं। शुक्र पर्वत का बहुत ज़्यादा उभर जाना भी बताता है एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर। ये वाला पोर्शन केंद्रीय केंद्रीय भाव जो है बहुत ज़्यादा फुग्गे के जैसा फूल जाए तो ये भी बताता है कि गुप्त गुप्त संबंध या अवैध संबंध हो सकते हैं। मित्रों, ये वाला जो इलाका होता है हमारा, यहाँ पे अगर कोई ख़राबी आ जाती है, जैसे यहाँ पे कोई तिल आ गया या कोई लाइन आ गई, तब ये वाले, ये वाला इलाका बहुत शुक्र का बहुत सेंसिटिव होता है, क्योंकि यहीं से, यहीं से हमारी जो नसें जुड़ी होती हैं, और अगर आप हाथ पलटा के देखेंगे तो आपको पीछे की तरफ नसें दिखेंगी, और ये वाले एरिया में ही हाथ की जो नसें होती हैं वो आकर खुलती हैं और हमारी पूरी हथेली को ब्लड सप्लाई करती है। तो हमारे मन मस्तिष्क में जो भावनाएं जन्म लेती है उसका इफ़ेक्ट इस शुक्र पे और इस हिस्से पे ज़रूर पड़ता है। कुछ और भी साइन होते हैं, वो भी हम देख लेते हैं। मित्रों, मंगल का पर्वत, मंगल का पर्वत जातक जातिकाओं के संबंध, दाम्पत्य जीवन, ये सब का भी कारक है। अगर मंगल पर्वत पे कहीं क्रॉस बन रहा है तो ये भी एक गुप्त संबंध या अवैध संबंध का एक रास्ता होता है, एक साइन होता है।
तीसरा, हम हार्ट लाइन पे अगर देखें, ये है हमारी हार्ट लाइन, और हार्ट लाइन पे आप देखेंगे आखिरी में कुछ ऐसी झाड़ूनुमा आकृति दिखती है, पूंछ के जैसी, गौ पूंछ भी इसे कहते हैं, गौ पूंछ जैसा साइन है। तो ये साइन जब होता है तो ये माँ बाप की सेवा करने वाला भी साइन होता है और ऐसे लोग फ्लर्ट भी बहुत करते हैं, किसी को इम्प्रेस करने में हमेशा लगे रहते हैं। ये साइन ये भी बताता है कि ऐसे जातक और जातिकाएँ किसी एक विषय पर बहुत देर तक कंसंट्रेट नहीं रहते हैं। उनकी जो फोकसिंग होती है वो एक चीज़ पे ना होके कई चीज़ों पर होती है। यही मित्रों झाड़ू की आकृति, ये गौपूछ की आकृति अगर आगे तक बढ़ जाए लाइन के, तो ये पूरी तरह इसको निश्चित कर देती है कि व्यक्ति के व्यक्ति गुप्त संबंध या अवैध संबंध में लिप्त है। तो इस प्रकार का मार्क अगर हार्ट लाइन पे आ रहा है तो ये समझना चाहिए कि व्यक्ति गुप्त संबंध, अवैध संबंध में काफ़ी लंबे समय से लंबे समय से लिप्त है, क्योंकि जब लिप्त होगा तो यहाँ रेखाएं बनेंगी और जब लंबा समय हो जाएगा तो centre of the heart line पर इस तरीके के साइन आपको हमको देखने को मिलते हैं। कनिष्ठा उंगली की भी बात हम कर लें। कनिष्ठा उंगली जब भी गुप्त संबंध या अवैध संबंध ऐसे जातक और जातिकाओं के आप देखेंगे तो ऊपर से आपको ये ये जो उंगली है कनिष्ठा, ये ऊपर से मोटी होती हुई और नीचे से पतली, देखिए कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगी, जिसे हम कहते हैं मंडलाकार। अब मंडलाकार के ऊपर वाला जो हिस्सा है वो चौड़ा हो जाए और नीचे वाला थोड़ा सा दब जाए, ये वाला हिस्सा थोड़ा सा अंदर की तरफ दब जाए और ये वाला हिस्सा जो है बाहर की तरफ ऊपर की तरफ फूल जाए। तो जब ये फूल जाता है, ये हमारी कनिष्ठा उंगली है, ये भी हमें बताती है कि ऐसे जातक या जातिकाएँ गुप्त संबंध या अवैध संबंध में लिप्त हैं। तो मित्रों ये थी कुछ जानकारियाँ जो हम आसानी से देखकर पता लगा सकते हैं कि व्यक्ति गुप्त संबंध या अवैध संबंध में लिप्त है। और मित्रों ऐसे जातक और जातिकाएँ जिनके शुक्र का पर्वत बिगड़ा होता है, जैसे तिल हो या जाला बना हो या क्रॉस का निशान हो, इनकी बदनामी भी ज़रूर ज़रूर होती है। गुप्त संबंध भी होते हैं, अवैध संबंध भी ऐसे लोग रखते हैं, और इनका अगर शुक्र इस प्रकार से साइन दिखा रहा है तो मित्रों अपमान होना, अपना नाम खराब होना, ये इनके साथ में होता ही होता है।
जानकारी मित्रों आपको पसंद आई हुई होगी तो मेरे चैनल को भी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मित्रों सब्सक्राइब भी कर लीजिए, घंटे का बटन दबा दीजिए, नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। बने रहिए, स्टे ट्यून्ड।